हेलो, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे second application Biot Savart law की, या जिसको biot savart law भी पढ़ा जाता है। तो एप्लीकेशन क्या है? Magnetic field at a point on the axis of circular coil carrying current. एक कॉयल है हमारे पास, circular coil, उसके सेंटर से जो लाइन पास होती है उस लाइन के ऊपर हमने magnetic field देखना है कितना है, कि, किस डायरेक्शन में है, कितना magnetic field होगा। जैसे ये हमारे पास एक कॉयल है, circular coil जिसमें करंट फ्लो कर रही है। ध्यान रहे ये अंदर वाला जो है उसमें एम्प्टी होगा, खाली होगा, सिर्फ बाहर वाली ये बाउंड्री है। तो यहाँ पे उस इस कॉयल का एक सेंटर है, तो सेंटर से एक इस तरह से लाइन पास होगी। इस लाइन के ऊपर हमने magnetic field देखना है अलग-अलग पॉइंट्स पे, उसकी डायरेक्शन, उसकी स्ट्रेंथ किस किस चीज़ पे डिपेंड कर रही है, क्या डिस्टेंस डिपेंडेंट है, ये सारी चीज़ें हमने देखनी है इस कॉयल के केस में। अब इसकी जो डायग्राम है वो हम कुछ इस तरह से बनाते हैं। ये हमें कॉयल का साइड वेव दिख रहा है कुछ इस तरह से, और यहाँ से हमारे पास ये सेंटर होगा, सेंटर से एक लाइन ड्रा करेंगे इस पॉइंट पे, पॉइंट पी, जहाँ पे हमने magnetic field देखनी है इस कॉयल की वजह से। और हम यहाँ पे देखते हैं कि करंट जो है कुछ इस तरह से फ्लो कर रही है कॉयल में, यहाँ से ऊपर से बाहर की तरफ, फिर ऐसे अंदर की तरफ, इस तरह से घूम रही है करंट इसमें। तो अब हम क्या करते हैं, पहले पहले हम छोटा सा कंपोनेंट लेते हैं। जैसा कि हमने देखा है biot savart law में हम डीबी की बात करते हैं, छोटा सा magnetic field एक छोटे से लेंथ की वजह से। अगर आपने biot savart law नहीं देखा है, उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, आप उस वीडियो को पहले देखें, आपको फिर आप इसको और बेहतर तरीके से समझ पाएंगे। अब यहाँ पे हम छोटा सा कंपोनेंट ले रहे हैं डीएल, इसकी वजह से इस पॉइंट पे magnetic field होगा कुछ। तो पहले हम इस लेंथ को यहाँ से यहाँ तक ड्रा करेंगे, ये कितना होगा हमारे पास, इसको हम यहाँ से यहाँ तक x ले लेते हैं, ये होगा a radius इस कॉयल का। तो पाइथागोरस थ्योरम के हिसाब से ये बनेगा a square plus x square root. अब देखिए एक चीज़ यहाँ पे, इस पॉइंट से जो magnetic field होगा इस पॉइंट पे उसकी डायरेक्शन कुछ इसके परपेंडिकुलर होगी। कैसे, देखिए ये हमारे पास कॉयल है, ये डीएल टेंजेंट है, डीएल की डायरेक्शन करंट की डायरेक्शन में होती है कुछ इस तरह से। तो हम इसको यहाँ, यहाँ पे मान सकते हैं एक straight conductor, straight line, straight conductor. तो स्ट्रेट कंडक्टर जो होता है उसके आसपास magnetic field सर्कल की फॉर्म में बनता है। और अगर आप किसी पॉइंट पे चेक करते हैं, कंडक्टर से एक लेंथ ड्रा करते हैं और उस पॉइंट पे एक उसके परपेंडिकुलर एक, मतलब ये जो आपके पास magnetic field लाइंस बन रही हैं उस पे एक टेंजेंट ड्रा किया, वो हमें magnetic field की डायरेक्शन दिखा रहा है, लेकिन ये टेंजेंट जो है इस रेडियस के परपेंडिकुलर है। वैसे ही यहाँ पे जो ये हमारे पास डीएल कुछ इस तरह का है डीएल, तो इसके आसपास भी magnetic field बना होगा कुछ इस तरह से सर्कल की फॉर्म में। तो अगर आपने इस पॉइंट, जैसे यहाँ पे मैं बना देता हूँ, इस तरह से magnetic field होगा इस पेन की वजह से, या हम यहाँ ऐसे देखते हैं इस कंडक्टर की वजह से, और magnetic field की डायरेक्शन यहाँ पे करंट बाहर है तो magnetic field ऐसे होगा।
तो इस पॉइंट पे हम देखना चाहते हैं तो यहाँ से मैं एक ड्रा करूँगा एक लाइन और इस पॉइंट पे एक टेंजेंट ड्रा करेंगे, जैसे यहाँ पे हुआ है। हमने यहाँ पे टेंजेंट ड्रा किया तो बाहर की तरफ magnetic field लाइन है इस रेडियस के परपेंडिकुलर, वैसे ही हमने यहाँ पे दिखा दी। सिमिलरली हम यहाँ पे एक कंपोनेंट ले सकते हैं, यहाँ से एक लाइन ड्रा करके इस पॉइंट तक स्ट्रेट लाइन है, तो इस वैसे ही जैसे ऊपर वाले केस में ऐसे था तो नीचे वाले केस में भी हमें magnetic field की डायरेक्शन इधर को दिखेगी। सेम प्रिंसिपल आप अप्लाई कर सकते हैं यहाँ पे, जैसे ये, ये वाला कंपोनेंट है तो करंट की डायरेक्शन अंदर को है, ऐसे अंदर को मतलब तो magnetic field जो होगा वो कुछ ऐसे होगा। यहाँ पे मैं पेन रखता हूँ तो इस तरह से सर्कल की फॉर्म में, और यहाँ पे magnetic field की डायरेक्शन नीचे की तरफ हमने देखना है इस पॉइंट पे, तो यहाँ से एक टेंजेंट लाइन ड्रा करेंगे और यहाँ पे एक टेंजेंट, सॉरी ये हमें कुछ इस तरह से दिख रहा है, ये ऊपर पॉइंट है, इस सेंटर, इस कंडक्टर से ऊपर है यहाँ पे कहीं, तो ये इस तरह से होगा और डायरेक्शन कुछ ऐसे होगी जो हमें यहाँ पे दिख रही है। अब हम बात करते हैं यहाँ पे देखिए, हमें पता है ये डिस्टेंस और ये डिस्टेंस इक्वल है, तो इसका मतलब यहाँ पे जो magnetic field होगा, जैसा कि हमने देखा है biot savart law में, हम यहाँ पे लिख लेते हैं फॉर्मूला, हमने देखा है फॉर्मूला जो है D B is equal to mu naught upon four pi I D L sine theta upon R square. यहाँ तक। अब देखिए यहाँ पे हमने देखा है कि ये डिस्टेंस डिपेंडेंट है, तो डिस्टेंस दोनों में सेम है, करंट कॉयल में सेम है, तो यहाँ पे magnetic field दोनों के इस केस में सेम होगा। तो मैं इसको लिख सकता हूँ डी बी और इसको भी लिख सकता हूँ डी बी, जो इसकी वजह से है, डी एल कंपोनेंट की वजह से। अब देखिए हमारे पास इसको मैं तोड़ सकता हूँ दो पार्ट्स में, जैसे हमारे पास कोई वेक्टर होता है ए वेक्टर, इसके दो कंपोनेंट बन सकते हैं ऐसे। वैसे ही यहाँ पे मैं एक बना दूंगा डी बी, यहाँ पे पहले एक एंगल बना देते हैं, ये मैं लिख सकता हूँ यहाँ पे एंगल फाई, वैसे ही हमारे पास यहाँ भी एंगल फाई बनेगा। कैसे होगा ये देखिए, और सेम चीज़ यहाँ पे मैं एंगल फाई ले सकता हूँ, यहाँ पे भी एंगल फाई। ऊपर वाला देखते हैं, ये लाइन है हमारे पास, इसके परपेंडिकुलर ये है और दूसरी लाइन कुछ इस तरह से इसके परपेंडिकुलर ये है। मैंने कहा ये फाई है, ये भी फाई के इक्वल है। तो देखिए यहाँ तक फाई है, यहाँ ये पूरा जो है यहाँ से यहाँ तक ये 90 डिग्री है, तो ये होगा 90 माइनस फाई। तो उसके बाद मैं ऊपर वाला ले सकता हूँ कुछ इस तरह से, अगर ये 90 माइनस फाई है, टोटल ये 90 है, इसका मतलब ये वाला फाई हुआ, तो यहाँ पे ये और ये एंगल सेम होगा, उसी तरह से ये और ये सेम होगा। तो अब हम यहाँ पे क्या करेंगे, इसके कंपोनेंट्स बनाएंगे पहले। कंपोनेंट्स क्या होंगे हमारे पास, ये वाला होगा हमारे पास, ऐसे यहाँ पे लिखते हैं, ये होगा हमारे पास डी बी कॉस फाई और ये वाला होगा डी बी साइन फाई। और उसी तरह से नीचे वाले के केस में ये होगा हमारे पास डी बी कॉस फाई और आगे की तरफ होगा डी बी साइन फाई। अब देखिए ये और ये आपस में परपेंडिकुलर, सॉरी ये और ये आपस में एंटी पैरेलल हैं, अपोजिट डायरेक्शन में है और मैग्नीट्यूड सेम है, तो कैंसिल हो जाएगा रिजल्टेंट वेक्टर। तो हमारे पास बचेगा सिर्फ डी बी साइन थीटा। मतलब अगर मैं ऊपर वाले की बात करूंगा तो इसका डी बी साइन थीटा, इसका डी बी साइन थीटा और जितने भी कंपोनेंट्स हैं सबका डी बी साइन थीटा बचेगा यहाँ पे। तो सबका सम करेंगे तो हमारे पास ये है एक वाला कंपोनेंट, इसकी वजह से टोटल निकालना होगा तो इंटीग्रेट करेंगे, हमारे पास कंपोनेंट बचता है डी बी साइन थीटा, ये वाला कंपोनेंट। तो ये होगा हमारे पास, यहाँ पे डी बी की वैल्यू डाल सकते हैं mu naught upon four pi, sorry यहाँ पे थीटा नहीं है ये फाई है, four pi I D L. एक और चीज़ यहाँ पे देखिए, ये जो साइन थीटा है ये हमारे पास ये वाला थीटा और ये फाई है, ये डिफरेंस है यहाँ पे। आप देखिए यहाँ पे जो कंडक्टर है उसके और इस आर के बीच का जो डिस्टेंस है वो 90 डिग्री है। जैसे कि हमने पहले देखा, आपने ये आपके पास एक सर्कल है, यहाँ से यहाँ हम magnetic field देख रहे हैं, तो जो करंट है, करंट कंपोनेंट, उसमें और इसमें 90 डिग्री का एंगल बन रहा है, तो साइन 91 होगा। तो मैं इसको यहाँ पे लिखने लिखूंगा नहीं, सीधे साइन 90 की वैल्यू 1 होती है तो यहाँ पे लिखेंगे नहीं, डिवाइडेड बाय आर स्क्वायर और साथ में है साइन फाई। अब देखिए हम इसको इंटीग्रेट कर सकते हैं टोटल निकालने के लिए, तो integration of d B sine phi is equal to sine phi की वैल्यू भी निकाल सकते हैं यहाँ से। कैसे देखिए, यहाँ पे हमारे पास ये ट्राइंगल बन रही है कुछ इस तरह से, ये फाई है, ये एक्स है और ये है a square plus x square और ये ए है हमारे पास। साइन फाई होता है perpendicular upon hypotenuse, perpendicular a है, hypotenuse root of a square plus x square है। तो यहाँ पे हम डाल सकते हैं mu naught upon four pi I D L upon R square की जगह, ध्यान रहे यहाँ पे आर स्क्वायर हमने डाला है और यहाँ पे आर आर जो है वो a square plus x square के इक्वल है, तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं a square plus x square का होल स्क्वायर।
का whole square into sine phi है हमारे पास A upon root of A square plus X square. अब देखिए ये यहाँ पे और इंटीग्रेशन बाहर से है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, mu naught upon four pi constant है, करंट कांस्टेंट है, ये वाले दोनों कंपोनेंट्स कांस्टेंट है, क्योंकि देखिए हम यहाँ पे देख रहे हैं magnetic field सारे कंपोनेंट्स की वजह से, अगर इस कंपोनेंट पे पहुंचेंगे तब भी डिस्टेंस उतना ही रहेगा। जैसे देखिए ये हमारे पास सर्कल है, यहाँ पे हमने magnetic field देखना है इस पॉइंट पे, तो चाहे इससे देखो डिस्टेंस सेम, इससे देखो डिस्टेंस सेम, सब इस पॉइंट पे सर्कल के हर एक पॉइंट से डिस्टेंस सेम रहेगा। इस वजह से हमारे पास ये, ये जो डिस्टेंस है ये कांस्टेंट रहेगा। हमारे पास यहाँ पे सिर्फ डी एल चेंज होगा तो बाकी सारा कांस्टेंट होगा, mu naught upon four pi I और साथ में ए है हमारे पास। और एक और चीज़, यहाँ पे ये क्वांटिटी है और ये है, इस मतलब A square plus X square का रूट और सा-, ऊपर स्क्वायर है, ये भी है, तो हमारे पास टोटल जो बनेगा वो बनेगा डी, ये बनेगा upon A square plus X square, root के ऊपर बनेगा क्यूब। जैसे ये अगर होता, अगर इस तरह से होता <coughs> X square X square into X, तो इसे एक्स क्यूब लिखते, वैसे ही यहाँ पे होगा और साथ में डी एल इस तरह से। अब देखिए डी एल क्या है, ये वाला कंपोनेंट छोटा सा, सारे डी एल का सम करेंगे कितना आएगा, सरकमफेरेंस के इक्वल जो होता है टू पाई और रेडियस यहाँ पे ए है, टू पाई ए आ जाएगा डी एल की जगह। तो यहाँ पे हमारे पास आ जाएगा total magnetic field is equal to, इसको लिख सकते हैं B, total magnetic field mu naught upon four pi I A upon root of A square plus X square का cube into two pi A. ये इसकी जगह आया डी एल की जगह, यहाँ पे ये और ये कटेगा, यहाँ पे टू बचेगा और मैं लिख सकता हूँ mu naught upon two A और ए हो जाएगा I A square upon root of A square plus X square की पावर थ्री। ये आ जाता है हमारे पास टोटल। अब देखिए यहाँ पे magnetic field की ये वैल्यू बनती है, इसका हम स्पेशल केस ले सकते हैं जिससे हम ये बेहतर समझ पाएँ कि magnetic field जो है वो कैसे वेरी कर रहा है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम मान के चलेंगे सर्कल हमारे पास छोटा है और डिस्टेंस x जो है वो लंबा है, तो मैं कह सकता हूँ a is very very smaller than x। तो ए का स्क्वायर जो है वो एक्स स्क्वायर से बहुत छोटा होगा। A square is very very less than x square, तो ए स्क्वायर को हम छोड़ देंगे और बचेगा एक्स स्क्वायर। तो B is equal to mu naught I A square upon two, यहाँ पे बनेगा, यहाँ पे बचेगा आपके पास रूट ऑफ एक्स स्क्वायर की पावर थ्री, ये और ये कट जाएगा, हमारे पास बचेगा mu naught I A square upon two x cube. तो magnetic field हमारे पास इनवर्सली प्रोपोर्शनल है एक्स क्यूब के। इसका मतलब ये कि अगर आप, अगर आप सिर्फ वन सेंटीमीटर, वन सेंटीमीटर से टू सेंटीमीटर चले जाते हैं तो magnetic field जो है वो टू टू ज़ार फोर, फोर टू ज़ार एट टाइम्स कम होगा। जैसे अगर आप इस पॉइंट पे ये वन सेंटीमीटर दूर हैं और यहाँ पे magnetic field मानिए यहाँ पे टेन है और आप अब वन मीटर और दूर चले जाते हैं, मतलब टोटल टू चले जाते हैं, तो अब यहाँ पे magnetic field ten by eight होगा। इतना फ़र्क होगा magnetic field में। और दूर जाएंगे तो और इससे, जैसे आप यहाँ पे जाते हैं एक और सेंटीमीटर दूर, अब थ्री थ्री ज़ार नाइन, थ्री ज़ार ट्वेंटी सेवन, अब आपके पास होगा टेन बाई ट्वेंटी सेवन। इस तरह से magnetic field जो है बहुत तेज़ी से डिक्रीज होगा जैसे हम सेंटर से दूर जाएंगे। तो ये था हमारा आज का वीडियो। अगर आपको कोई भी डाउट इसमें लगा तो आप हमें कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। Finally thanks for watching.